Rajasthan में पंचायत चुनावों के दूसरे चरण के 1028 ग्राम पंचायतों में होने वाले चुनावों के लिए नामांकन पत्र वापस लेने का गुरुवार को अंतिम दिन है। अभ्यर्थी दोपहर तीन बजे तक अपना नाम वापस ले सकते हैं। नाम वापसी के तुरंत बाद बचे हुए प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह आवंटित किया जाएगा। इसके बाद प्रत्याशियों की सूची का प्रकाशन भी कर दिया जाएगा। इस बीच पहले राज्य निर्वाचन आयोग चरण के चुनाव के लिए प्रत्याशी डोर टू डोर संपर्क करने में जुट गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से जारी कार्यक्रम के अनुसार दूसरे चरण के लिए 2 अक्टूबर को मतदान दल संबंधित ग्राम पंचायत के लिए रवाना हो जाएंगे। 3 अक्टूबर को दूसरे चरण का चुनाव होगा और चुनाव के तुरंत बाद मतगणना होगी। वह मतगणना संबंधित पंचायत मुख्यालय पर ही होगी और 4 अक्टूबर को उप सरपंचों का चुनाव होगा। मतदान का समय सुबह साढ़े सात से साढ़े पांच तक रखा गया है। प्रथम चरण का चुनाव 28 सितंबर को होगा। वह राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार प्रदेश की 1002 ग्राम पंचायतों के लिए 28 सितंबर को चुनाव होगा। आयोग राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव की पूरी तैयारी भी कर ली है। पर्यवेक्षक जमीनी स्तर की रिपोर्ट आयोग को भेजेंगे और इसके द्वारा नियुक्त पर्यवेक्षक संबंधित जिले में भी पहुंच गए हैं। मुख्य की रिपोर्ट अंतिम मानी जाएगी। वहीं निर्वाचन अधिकारी श्याम सिंह राजपुरोहित ने बताया कि कानून व्यवस्था के मद्देनजर सुरक्षा भी चाक चौबंद कर दी गई है। प्रदेश की 3848 ग्राम पंचायतों के चुनाव चार चरणों में होंगे। प्रथम चरण का चुनाव 28 सितंबर को होगा, दूसरे चरण का चुनाव 3 अक्टूबर को होगा, व तीसरे चरण का चुनाव 6 अक्टूबर और चौथे चरण का चुनाव 10 अक्टूबर को होगा। आयोग ने कोविड 19 के मद्देनजर गाइडलाइन जारी कर दी है। वहीं मतदाता अन्यथा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, लेकिन प्रत्याशियों को गाइडलाइन का पालन करना होगा। Bureau report, DPK news, Jaipur.